इस निर्गुण भक्ति धारा के कई सारे नाम हैं और इनको ध्यान से सुनना, बहुत हल्का सा और माइनर सा अंतर है ना। किसी में जो है भक्ति मिलेगा, किसी में संत मिलेगा, किसी में सिर्फ निर्गुण मिलेगा, किसी में आपको जो है जो सिर्फ और सिर्फ ज्ञान का आधार बना करके उसने नामकरण किया है। आपको ये सारे के सारे नाम जो है स्पेशली याद रखने, ध्यान में रखने, कौन इसको क्या कहता है। रामचंद्र शुक्ल जो है इस साहित्य को, निर्गुण भक्ति धारा के साहित्य को, इसको ये भी ध्यान रखना, ऐसा नहीं कि पूरे के पूरे भक्तिकालीन साहित्य को, भक्तिकालीन साहित्य को नहीं, निर्गुण भक्ति धारा के साहित्य को, क्योंकि हमने अभी वर्गीकरण पढ़ा था तो सबसे पहले निर्गुण भक्ति को वहां पे कोट किया गया था, उसके बाद में सगुण को, और निर्गुण में भी हम सबसे पहले पढ़ेंगे ज्ञानाश्रयी शाखा को। रामचंद्र शुक्ल ज्ञानाश्रयी शाखा नाम देते हैं इस निर्गुण भक्ति धारा को। पहला पार्ट है भक्ति धारा, निर्गुण भक्ति का पहला भाग, इसको क्या नाम देते हैं? ज्ञानाश्रयी शाखा। कौन कहते हैं? रामचंद्र शुक्ल। और हजारी प्रसाद इसको निर्गुण भक्ति का साहित्य कहते हैं, इस निर्गुण भक्ति काव्य धारा के साहित्य को निर्गुण भक्ति साहित्य, सिमिलर सा ही नाम है। ज्ञानाश्रयी शाखा वही नाम है जो हमने व्याख्या के तौर पे जो है पूरे तरीके से एक साथ पढ़ा है। लेकिन अगर व्यक्ति विशेष का पूछा जाए तो रामचंद्र शुक्ल जो है निर्गुण भक्ति धारा के काव्य को ज्ञानाश्रयी धारा का साहित्य, ज्ञानाश्रयी शाखा का साहित्य कहते हैं, और हजारी प्रसाद इसी साहित्य को निर्गुण भक्ति साहित्य कहते हैं। डॉक्टर रामकुमार वर्मा इसको संत काव्य कहते हैं। कल आपको एक चीज बताई थी कि निर्गुण धारा के कवियों को संत कहा गया है और सगुण के कवियों को भक्त कहा गया है, वो किसी न किसी इष्ट के भक्त है, और निर्गुण धारा के कवि जो है वो संत है, समझ रहे हैं। तो रामकुमार वर्मा इस आधार पे निर्गुण भक्ति धारा के साहित्य को संत काव्य कहते हैं, संत काव्य के नाम से बुलाते हैं। रामकुमार वर्मा के अलावा परशुराम चतुर्वेदी और गणपति चंद्रगुप्त, ये भी इसको क्या बोलते हैं, मैं इनके नाम लिख देता हूं, परशुराम चतुर्वेदी और गणपति चंद्रगुप्त। गणपति चंद्रगुप्त ने साहित्य इतिहास का कौन सा ग्रंथ लिखा? गणपति चंद्रगुप्त।
करेक्ट। हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास गणपति चंद्रगुप्त ने लिखा। अब है ना, इन चीजों को थोड़ा सा कुछ न कुछ तुक मिला के याद करेंगे तो ज़्यादा क्लियर याद होगा ना। आपके परिचितों में से, आपके परिवार के लोगों में से अगर किसी का नाम गणपति या गणेश या ऐसा कुछ है तो उससे इसको लिंक कर दीजिए, लाइफ टाइम वो आपको याद रहेगा, कंफ्यूजन नहीं होगा। क्योंकि इतने सारे ग्रंथ हैं हिंदी साहित्य इतिहास के तो नहीं याद रहता है। मेरा एक दोस्त था गणपत सिंह, उसने बाद में साइंस लिया इलेवेंथ सॉरी टेंथ के बाद में, तो मुझे ये वैसे याद है कि गणपत ने बाद में विज्ञान ले ली थी, तो वैज्ञानिक इतिहास लिखा उसने हिंदी साहित्य का। ऐसे लिंक कर दीजिए छोटी मोटी चीजों के साथ जो आपको परमानेंट याद रहे, तब आप इसको आराम से याद रख पाएंगे। एग्जाम हॉल में भी आप कंफ्यूज नहीं होंगे बिल्कुल भी। परशुराम चतुर्वेदी और गणपति चंद्र गुप्त भी डॉक्टर वर्मा की तरह इसको क्या बोलते हैं? संत काव्य ही बोलते हैं। क्लियर? निर्गुण भक्ति धारा जो है इसके क्योंकि परंपरा से निकल के आती है भक्ति, ऐसा नहीं कि अचानक से किसी ने शुरू की है। आप देखेंगे भक्ति मध्यकाल में जो भक्ति आई है वो भी कोई परंपरा का हिस्सा है, सनातन की परंपरा का बिगड़ा रूप है, हिंदू धर्म की परंपरा का एक नवीन संस्करण था। इस तरह से एक परंपरा जो है वो नई बनी है ना, पुरानी परंपरा से निकल करके उसमें कुछ मॉडिफिकेशन हुआ, उसमें कुछ परिवर्तन हुआ, उसमें कुछ सुधार हुए, उसमें कुछ बदलाव किए गए लोगों के द्वारा, उसको एक तरीके से व्यवहारिक बनाने की कोशिश की गई, उसको मॉडिफाई किया गया इसलिए ताकि लोग उससे वर्तमान परिप्रेक्ष्य में जुड़ सके। क्योंकि हर समय की अपनी अपनी नीड होती है, अपनी अपनी आवश्यकताएं होती है, और व्यक्ति जो है चीजों का निर्माण भी उसी हिसाब से करता है। धर्म भी उनमें से एक है, भक्ति भी उनमें से एक है। जिस समय विशेष की जैसी जैसी चुनौतियां होगी, जैसी जैसी समस्याएं होगी, जैसी जैसी जरूरतें होगी, उसी प्रकार की भक्ति जो है हमें दिखाई देती है। क्लियर? तो इसके पीछे दार्शनिक आधार है अद्वैतवाद। कौन मानते हैं? कबीर दास, दादू दयाल और मलूक दास, ये लोग मानते हैं अद्वैतवाद। अब पहले तो अद्वैतवाद को समझिए। द्वैतवाद का अर्थ क्या होता है? द्वैत का मतलब होता है, द्वे मतलब दो, द्वैत मतलब आत्मा और परमात्मा, ये दो चीजें अस्तित्व में होती है इस संसार में। ठीक है, आत्मा क्या करती है? परमात्मा से मिलने के लिए भरसक प्रयत्न करती है, हर संभव कोशिश करती है, और इनकी अलग अलग स्थितियां, अलग अलग मनोदशाएं जो होती है वो अद्वैतवाद में वर्णित की गई है। उस, उसको अद्वैतवाद ने अपना विषय बनाया है उसको समझाने के लिए।
ये है द्वैतवाद। अद्वैत का मतलब क्या? अद्वैत का मतलब इनमें किसी प्रकार का भेद नहीं। द्वैत का मतलब दो चीजें हैं, आत्मा परमात्मा जो अलग अलग है। जब आप इसको अलग अलग मानते हैं वो होता है द्वैतवाद, और जब आप इसको अलग अलग नहीं मान के आप कहते हैं आत्मा और परमात्मा तो एक ही है, बस परमात्मा में से निकला हुआ एक अंश मात्र है। जैसे आ, हमारे चारों तरफ ऑक्सीजन है, लेकिन एक ऑक्सीजन का पार्ट जो हम ग्रहण करते हैं अपने शरीर में, हम उसको अगर अलग माने तो क्या वास्तव में वो उसका कोई अलग अस्तित्व है? नहीं है, क्योंकि वो तो वैसे भी समझने वाले की दृष्टि पे डिपेंड करता है कि उसको वो अलग मानता है कि नहीं मानता है। अब मान लीजिए आप में से कोई कहेगा नहीं मैं तो अलग मानता हूं कि हमारे शरीर के अंदर जो ऑक्सीजन गई है वो अलग है, क्योंकि थोड़ी देर बाद वो कार्बन डाइऑक्साइड बन जाती है और फिर बाहर आती है, तो वो तो अलग हो गई। और कई लोग नहीं मानते हैं कि जो बाहर है वही तो हमारे भीतर जा रही है। जैसे समुद्र के भीतर एक आपने गगरी भर के रख दी, एक मटकी भर के रख दी, तो क्या उसका पानी समुद्र के पानी से अलग होगा? समझने वाले पे निर्भर करता है। एक व्यक्ति कहेगा हाँ बिल्कुल अलग है, क्योंकि इसके अंदर है वो पानी, वो इससे पृथक है, उसके बीच में कोई एक जो है बैरियर बन गया है, उसको रोक दिया है उस पानी ने, मटकी ने। दूसरी तरफ वही वैसा ही कोई दूसरा व्यक्ति कहेगा नहीं इसमें क्या अलग है, इसमें क्या अंतर है, वही पानी है जो समुद्र का है, उसको मैंने भर के एक मटकी में डाल दिया है, पानी तो वही है। ठीक वैसे ही जो अद्वैतवाद मानने वाले लोग हैं, जो आत्मा और परमात्मा के बीच किसी प्रकार का भेद नहीं मानते कि दोनों एक ही है, मूल रूप से एक ही है, लेकिन एक टुकड़ा बिखर के सरवाइव करने के लिए धरती पर आ जाता है, इस दुनिया में संचरण करता हुआ आ जाता है और अंत में जाकर वो वापस उसी में जाकर मिल जाता है। जैसे हम लोग जन्म लेते हैं, हमारे अंदर प्राण आते हैं और जैसे ही प्राणों का संचरण होता है हम जिंदा इंसान कहलाते हैं, लेकिन वही प्राण जब इस शरीर को त्याग देते हैं हम मृत घोषित कर दिए जाते हैं और हमारा वो जो प्राण है या जिसको आत्मा कहते हैं, वो आत्मा वापस जाकर, वो ऊर्जा जा, वापस जाकर अपने मूल स्वरूप में मिल जाती है और शरीर मुक्त होता हो जाता है। ये कौन मानते हैं? अद्वैतवाद वाले मानते हैं। अद्वैतवाद में कौन कौन लोग हैं या इस मत को कौन कौन स्वीकार करते हैं? स्पेशली कबीर, दादू दयाल और मलूक दास। इन तीनों लोगों का क्या मानना है कि आत्मा परमात्मा पृथक नहीं है, एक ही है, कोई भेद नहीं है। और जो लोग द्वैतवाद में विश्वास करते हैं वो कहते हैं कि आत्मा और परमात्मा दो पृथक पृथक चीजें हैं।
एक शक्तिशाली है, सर्वशक्तिशाली है, और एक जो है वो निरीह है। निरीह का मतलब वो याचना करती है, वो वो जो है दया की भीख मांगती है, वो बहुत कम ताकतवर है। परमात्मा उनसे हजारों लाखों गुना ज्यादा ताकतवर है। इसीलिए तो वो जब किसी शरीर में रहती है और जब शरीर कमजोर पड़ने लगता है तो वो उस शरीर को छोड़ करके वापस अपने मूल स्वरूप में मिल जाती है, क्योंकि उसकी एनर्जी कम हो जाती है। और ये चीज हम महसूस भी करते हैं कि किसी का जब शरीर कमजोर पड़ने लगता है तो उसके बाद मृत्यु होती है। ऐसा तो है नहीं कि अचानक से एकदम हष्ट-पुष्ट आदमी है और जो है कोई कारण, बिना कोई कारण के हृदय गति रुक गई, वो एक अलग मैटर हो गया है ना, वो उसके शरीर में आई हुई एक कमजोरी है। या फिर दूसरा ऐसा भी कोई, ऐसी कोई बीमारी या ऐसा कोई रीजन बन जाता है, वो उसके शरीर में आई हुई एक बहुत बड़ी कमजोरी होती है। जब तक कमजोर नहीं पड़ता है शरीर तब तक वो इस ऊर्जा को संभाले हुए रखता है, तब तक वो इस आत्मा को संभाले हुए रखता है। लेकिन जैसे ही कमजोर पड़ता है, जैसे ही उसके अंदर शक्ति का क्षरण होता है, वो शक्ति क्या करती है, उस हमारे अंदर जो आत्मा का तत्व है उसको संभाल नहीं पाती, वो उसको छोड़ देती है। और जैसे ही छोड़ती है वो आत्मा का तत्व जाकर अपनी पूर्णता में मिल जाता है, अपने मूल स्वरूप में जाकर के मिल जाता है। क्लियर? तो इस तरीके से द्वैत अद्वैत की जो कल्पना है उस आधार पे ये निर्गुण भक्ति धारा व्याख्या करती है, अलग-अलग तरीकों से हमें समझाती है। एक मत तो ये है द्वैत और अद्वैत का, दूसरा मत है भेदाभेद का। वो वो कहते हैं कि जीव और ब्रह्मा में, यानी कि आत्मा और परमात्मा में भिन्न भिन्न प्रकार के अंतर है। जो आत्मा यहाँ पर मृत्युलोक में निवास करती है, जो मृत्युलोक में आत्मा रहती है या इस संसार में जो आत्मा रहती है, उसमें भी अंतर है। ये लोग ऐसा मानते हैं भेदाभेद वाले। एक में भेद है मतलब कि एक में अंतर है और उसके बाद दूसरों में भी अंतर है। यानी कि जैसे हमने पहले आ, किसी चीज की दो कैटेगरी बनाई और इसको मान लिया कि ये ए कैटेगरी के की चीज है और ये बी कैटेगरी की चीज है। इस बी कैटेगरी में भी हमने कई सारी अलग अलग कैटेगरीज बना दी, B one, B two, B three, B four, B five, ऐसे करके बहुत सारी। फिर बी वन में भी कई सारी कैटेगरी है, बी वन में भी कई सारे भेद है। ये जो दूसरे प्रकार की जो व्यवस्था है ये भेदाभेद की व्यवस्था है। ये लोग मानते हैं अंत में जाकर तो एक है ना, वो जब सम्मिलित होती है सारी चीजें तब तो वो एक है, तब तो ये ए बी है, लेकिन उसके बाद इनके अंदर मतभेद है, इनके अंदर अलग-अलग प्रकार का क्लासिफिकेशंस है, अलग-अलग प्रकार की कैटेगरीज है।
इस प्रकार ये जितने भी मत है वो निर्गुण भक्ति काव्य धारा के आधार बन जाते हैं। इनसे निकल करके निर्गुण भक्ति धारा का साहित्य हमारे सामने आता है, जिसमें से कुछ कवि कहते हैं आत्मा परमात्मा अलग अलग है, कुछ लोग कहते हैं आत्मा परमात्मा एक है, कुछ लोग कहते हैं आत्मा परमात्मा है तो एक, लेकिन उसमें भी भेद है, उसमें भी अंतर है बहुत सारे, उसमें भी अलग अलग डिवाइडेशन है, कोई छोटा है, कोई बड़ा है, कोई श्रेष्ठ है, कोई कमतर है, कोई जो है ज़्यादा ऊर्जस्वित है, कोई कम ऊर्जस्वित है। इस प्रकार से अंतर में भी अंदर जाकर के और अंतर भेद उपभेद कर दिए जाते हैं। इसके परमात्मा और आत्मा दोनों के। हमें चूंकि सिर्फ निर्गुण भक्ति का साहित्य समझना है और निर्गुण भक्ति के प्रतिनिधि कवि के तौर पे कबीर को जाना जाता है, तो हम कबीर के आसपास रहेंगे, क्योंकि एक चीज ध्यान में रखना कि ये नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ हिंदी भाषा में ही निर्गुण भक्ति साहित्य लिखा गया, नहीं, क्षेत्रीय भाषाओं और बोलियों में भी उतना ही जो है प्रभावशाली साहित्य निर्गुण भक्ति धारा का देखने को मिलता है। इसके अलावा हिंदी के अलावा भी और भी भाषाएं हैं जो उस समय भाषाओं के रूप में थी, हो सकता है बाद में क्षीण हो गई, कमजोर हो गई और उसका वेग कमजोर पड़ गया, उन भाषाओं में भी निर्गुण भक्ति धारा का साहित्य लिखा गया है। आप अंग्रेजी साहित्य को भी उठाओगे तो वहां पर भी इस तरह की व्यवस्था है। जब आप फिलोसफिकल चीजें या फिलोसफिकल कविताएं पढ़ते हैं तो उन लोगों के यहाँ पर भी अद्वैतवाद, द्वैतवाद, भेदाभेदवाद जैसी जो है सिद्धांत और जैसी परिकल्पनाएं देखने को मिलती है। हमें सिर्फ हिंदी के इर्द गिर्द रहना है, हमें सिर्फ कबीर और जो है निर्गुण भक्ति के साहित्य विशेष के आसपास रहना है। कबीर से पहले भी बहुत सारे कवि हुए हैं ऐसे जिन्होंने अद्वैतवाद को या फिर निर्गुण भक्ति धारा को अपनी रचनाओं में या अपने साहित्य में प्रस्तुत किया है। इनमें कौन जो है वो प्रमुख प्रमुख है? चक्रधर नाम के एक संत थे वो, ज्ञानेश्वर नाम के एक संत थे वो, और मुक्ताबाई नाम की एक संत महिला थी वो। ये कबीर से पहले के कवि है, लेकिन प्रकाश में नहीं आते हैं, कम आते हैं। इनका साहित्य जो है वो हमें मिलता नहीं है। वजह क्या है? निर्गुण भक्ति धारा के कवियों की एक सबसे बड़ी कमजोरी क्या रह गई, ये ज्यादातर अनपढ़ थे स्वयं, और इस वजह से इनके साहित्य का संकलन बहुत कम उपलब्ध हो पाता है। इनके द्वारा लिखी गई रचनाएं और उपदेशों को सिर्फ इनके शिष्य इत्यादि ने याद कर लिया या उनको कहीं पर नोट कर लिया, लिख लिया, वही आगे चल करके परंपरा का हिस्सा बनती है और हमारे सामने साहित्य के स्वरूप में आती है। जैसे उदाहरण के लिए आप कबीर को खुद को ले लीजिए, जो इस भक्ति धारा के प्रतिनिधि कवि है। क्या उन्होंने कागज कलम उठा करके एक भी छंद लिखा? नहीं लिखा।
उन्होंने प्रवचन दिए, उपदेश दिए, क्योंकि उनका मूल मकसद sahitya लिखना था ही नहीं। निर्गुण भक्ति धारा के जो कवि हैं, स्पेशली जो संत काव्य के कवि हैं, उनका मूल मकसद समाज सुधार और आत्मकल्याण से पहले, अपने कल्याण से पहले उनका मकसद क्या होता है? जन कल्याण करना, समाज सेवा करना। जब समाज अच्छा होगा तो मैं अपने आप अच्छा हो जाऊंगा, ऐसी इनकी मान्यता थी। दूसरी तरफ जो भक्त कवि है वो अपने आप को समर्पित कर देते हैं कि समाज चाहे कुछ भी सोचे, समाज चाहे किसी प्रकार का व्यवहार करे, फर्क नहीं पड़ता है, मुझे तो मुझे मेरे आराध्य की जो है अर्चना करनी है, पूजा करनी है, अपना ध्यान उनके चरणों में लगाना है। ये इनके बीच एक बहुत बड़ा अंतर है। वो आत्मनिष्ठ हो जाते हैं और ये परोपकारी बन जाते हैं। निर्गुण भक्ति धारा के कवि पूर्णतः परोपकारी बन जाते हैं, उनकी छवि एक समाज सुधारक के तौर पे आपको ज्यादा स्पष्ट नजर आएगी। दूसरी तरफ वो जो भक्तिकाल के कवि, सॉरी जो आपके भक्त कवि है सगुण परंपरा के, उनके यहाँ पर उनकी आत्मनिष्ठ छवि दिखाई देती है। वो अपना कल्याण करना चाहते हैं और लोगों को मैं कैसे कल्याण प्राप्त कर रहा हूं, मैं कैसे मोक्ष प्राप्त कर रहा हूं, मैं कैसे भगवान का सानिध्य प्राप्त कर रहा हूं, ये चीज वो लोगों को बताते हैं उदाहरण के तौर पे कि आप भी मेरी तरह करो तो आपको भी जो है कल्याण की प्राप्ति होगी, मोक्ष की प्राप्ति होगी, आपको भी जो है अपना इष्ट प्राप्त हो जाएगा अगर मेरी तरह आपने किया तो। और ये लोग क्या करते हैं, समाज को सुधारने की कोशिश करते हैं, अपने आसपास को ठीक करने की कोशिश करते हैं, उन रूढ़ियों को तोड़ने की कोशिश करते हैं जो आसपास को बांधे हुए हैं, जो आसपास को यानी कि वातावरण को बिगाड़े हुए हैं। और यही वजह है कि ये एक जगह टिकते भी नहीं है, भटकते रहते हैं, घूमते रहते हैं, फिरते रहते हैं, क्योंकि इनका आसपास कोई एक क्षेत्र विशेष या कोई कॉलोनी विशेष नहीं बन जाता है। इनका आसपास समूचा ब्रह्मांड है, इनका आसपास समूचा संसार है, इनकी कोई परिधियां नहीं है आसपास की। और दूसरी तरफ संत का जो आपका भक्त काव्य है, उनके आसपास की एक परिधि है। आपने देखा होगा संत जितने भी हुए हैं, जो निर्गुण पंथ के लोग हैं, निर्गुण धारा के लोग हैं, वो लोग तीर्थाटन करने में ज्यादा विश्वास करते हैं। वो लोग सत्संग करने में, सत्संग का मतलब बैठ करके भजन जागरण करना पूर्णतः सही अर्थ नहीं है। सत्संग का मतलब है अच्छे अच्छे लोगों के साथ बैठना, उनके साथ बातचीत करना। जैसे मैं और आप मिलकर के बात कर रहे हैं और उसका कोई इस उसका कोई अर्थ निकल के आता है अच्छा, समाज के हित में, सोसाइटी के हित में, देश के हित में, तो वो भी एक सत्संग है। जरूरी नहीं कि हम लोग भगवान का भजन करें वही सत्संग है। व्यापक अर्थ में सत्संग का मतलब है अच्छी बातें अगर आप कर रहे हो किसी के साथ साझा, तो वो सत्संग है। कबीर की परंपरा के और निर्गुण परंपरा के लोगों का पहला मकसद सत्संग के माध्यम से लोगों की और अपने जीवन को सुधारने की कोशिश थी।
दूसरी तरफ जो भक्त कवि है, जो भिन्न भिन्न प्रकार के संप्रदायों से दीक्षित होते हैं या फिर संप्रदायों को अपनाते हैं, उनका एक दायरा बंध जाता है। उदाहरण के लिए सूरदास को ले लीजिए, जो उस कृष्ण भक्ति धारा के प्रतिनिधि कवि है, या तुलसीदास को ले लीजिए जो राम भक्ति धारा के प्रतिनिधि कवि है। आप देखेंगे कि इनका एक सीमित दायरा है। किसी कोई मंदिर विशेष को ये पकड़ लेते हैं, या फिर कोई देवता विशेष को पकड़ लेते हैं, या फिर कोई शहर विशेष को पकड़ लेते हैं, और उस वही उनका संसार बन जाता है। सूरदास के लिए कृष्ण का वो मंदिर ही संपूर्ण संसार है, ब्रह्मांड है। कबीर के लिए पूरा ब्रह्मांड ही जो है अपने आराध्य का मंदिर है। ये बहुत बड़ा अंतर जो है इन कवियों के बीच साफ-साफ दिखाई देता है इनकी रचनाओं के मार्फत। कबीर से पहले चक्रधर, ज्ञानेश्वर और मुक्ताबाई नाम के कवियों का जिक्र आता है, जो इसी परंपरा के, निर्गुण परंपरा के लोग हैं, जो द्वैत, अद्वैत, भेद, अभेद जैसी चीजों में विश्वास करते हैं, जैसी चीजों पर डिस्कस करते हैं, बातचीत करते हैं, अपने साहित्य के माध्यम से समझाने की कोशिश करते हैं। अब जो क्वेश्चन आता है सबसे बड़ा, वो ये कि शुरुआत किसने की इस निर्गुण भक्ति धारा के साहित्य की या लेखन परंपरा की शुरुआत कहाँ से होती है? क्योंकि कबीर से पहले का साहित्य जो है वो व्यापक स्तर पे मिलता ही नहीं है। ऐसे में हमारे सामने क्वेश्चन आता कि हम पहले कौन से कवि को माने कि वो इस धारा का पहला कवि है, तो स्पष्ट रूप से हमारे सामने ऐसा कोई व्यक्ति नहीं आता है साफ साफ तौर पे कि ये व्यक्ति जो है ये इस धारा का या फिर निर्गुण भक्ति धारा का पहला कवि बन सकता है या हो सकता है। लोग अलग-अलग नाम देते हैं, लोग अलग-अलग जो है व्यक्ति को इंगित करते हैं कि ये व्यक्ति इस साहित्य की परंपरा की शुरुआत करता है। वैसे समूचे रूप में आप रामानंद का नाम ले सकते हैं, क्योंकि सारे के सारे जो शिष्य हैं वो रामानंद के शिष्य हैं, लेकिन रामानंद की रचनाएं, उनका जब जिक्र आता है तो क्वेश्चन मार्क लग जाता है, है ही नहीं उपलब्ध। फिर कैसे कह सकते हैं आप कि इन्होंने परंपरा की शुरुआत की? आचार्य शुक्ल मानते हैं कि कबीरदास इस परंपरा की शुरुआत करते हैं निर्गुण भक्ति धारा की, क्योंकि कबीरदास रामानंद के शिष्य हैं। तो जनरल सी बात है कि रामानंद के और भी तो शिष्य थे, क्या उन्होंने इस तरीके का साहित्य नहीं लिखा? या कबीर से पहले रामानंद के बहुत सारे शिष्य थे, उन्होंने इस प्रकार का साहित्य नहीं लिखा? ऐसे में चक्रधर, ज्ञानेश्वर, मुक्ताबाई और नामदेव इत्यादि के नाम जो है हमारे सामने आते हैं, साहित्य में देखने को मिलते हैं। लेकिन इनका साहित्य भी जो है फिजिकली अपीयरेंस में नहीं आता है, जो है एक तरीके से कहें तो भौतिक स्वरूप में ये साहित्य उपलब्ध नहीं होता है।
तो शुक्ल जी और द्विवेदी जी दोनों कहते हैं कि इस परंपरा की शुरुआत कौन करता है साहित्य लेखन में? कौन करता है? कबीर ही करते हैं। शुरुआत भी वही करते हैं और सर्वश्रेष्ठ साहित्य भी वो ही रचते हैं। लेकिन दूसरी तरफ गणपति चंद्र गुप्त और रामकुमार वर्मा कहते हैं कि इस परंपरा की शुरुआत कबीर से नहीं होती है, बल्कि कबीर के ही समकालीन नामदेव से होती है। वो पहली बार इस भक्ति धारा का साहित्य लिखते हैं। और ये वाद विवाद भी किस वजह से, उनके आ, उनके साहित्य लेखन के जो साक्ष्य है उनके आधार पे है। न तो नामदेव के साक्ष्य स्पष्ट रूप से मिलते हैं, न कबीर के साक्ष्य मिलते हैं लेखन के, क्योंकि कबीर के भी शिष्यों ने उनके सत्संगों, उनके प्रवचनों को संकलित किया है, इकट्ठा किया है, और नामदेव के भी शिष्यों ने और उनके चाहने वाले लोगों ने उनके साहित्य को जोड़ा है। ऐसी स्थिति में क्लियर ये नहीं है, क्योंकि इनका साहित्य कोई प्रेस में तो गया नहीं था छपने के लिए कि बाद में उनको कॉपीराइट का सर्टिफिकेट मिला कि आपका जो लिटरेचर है वो कॉपीराइट है आपके नाम से, ये आपकी जो है एक तरीके से बौद्धिक संपदा है, आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है। आज अगर आप जाएंगे अपनी कोई बुक लेकर के उसका कॉपीराइट करवाएंगे तो आपको उसका सर्टिफिकेट मिलेगा। उस समय तो ऐसी कोई व्यवस्था थी नहीं कि जिसमें डेट के हिसाब से वो जो है आप वर्गीकृत कर सकते कि नहीं, फलाने आदमी को पहले ये सर्टिफिकेट मिला है और दूसरे आदमी को बाद में मिला है। तो इस प्रकार से इन दो नामों के बीच कंफ्यूजन है और अधिकतर विद्वान क्या मानते हैं, इस परंपरा की शुरुआत करने के लिए कबीरदास का नाम लेते हैं। उन लोगों में रामचंद्र शुक्ल है, हजारी प्रसाद द्विवेदी है, रामस्वरूप चतुर्वेदी है, ये लोग प्रमुख हैं। दूसरी तरफ जो दो नाम और बताए मैंने, गणपति चंद्र गुप्त और रामकुमार वर्मा, ये कहते हैं कि इस परंपरा की शुरुआत नामदेव करते हैं। नामदेव का साहित्य जो है वो कबीर से भी पहले का लिखा हुआ हमें महसूस होता है या दिखता है। क्लियर। इसके अलावा मराठी में, ये तो है हिंदी में, और दूसरी चीज ज्ञानेश्वर और नामदेव ये दोनों भी जो है मराठी भाषी है, लेकिन बाद में क्योंकि मैंने कहा संत जो थे वो तीर्थाटन में ज्यादा विश्वास करते थे, एक जगह उनका स्थिर रहना कभी पॉसिबल ही नहीं हुआ। ऐसी स्थितियों में क्या हुआ, उनके साहित्य में भिन्न भिन्न बोलियों भाषाओं के शब्दों का मिश्रण साफ साफ दिखाई देता है, मिल जाता है। क्लियर। इस वजह से ज्ञानेश्वर और नामदेव इन दोनों मराठी भाषी रचनाकारों के यहाँ पर राजस्थानी के शब्द भी मिलते हैं, अपभ्रंश के शब्द भी मिलते हैं।
और उत्तर की अन्य भाषाओं के शब्द भी दिखाई देते हैं। संभवतः इसी वजह से गणपति चंद्रगुप्त या रामकुमार वर्मा को कबीर से भी पहले इस परंपरा की शुरुआत करने के लिए नामदेव का नाम जो है वो ध्यान में आता है। इसी प्रकार से एक महा-, महाराष्ट्र के ही मराठी भाषी संत हुए हैं और उनका नाम है मुकुंदराज। क्या नाम है? मुकुंदराज। तो मिटा के लिखता हूं, मुकुंदराज नाम के एक संत हुए हैं और कौन सी भाषा के संत है ये? मराठी भाषी है, महाराष्ट्र से संबंध रखते हैं। ज्ञानेश्वर और नामदेव भी मरा-, महाराष्ट्र से ही हैं और इनका लिखा हुआ एक ग्रंथ है जो मूलतः मराठी भाषा में है, लेकिन उसके अलग-अलग भाषाई संस्करण देखने को मिलते हैं समाज में, क्योंकि वो भी संत थे और संतों का साहित्य जो है वो क्षेत्रीय भाषाओं में ज्यादा मिलता है, उसमें क्षेत्रीय भाषाओं की शब्दावली अपने आप मॉडिफाई हो जाती है, इंक्लूड हो जाती है। मुकुंदराज का एक ग्रंथ है जिसका नाम है विवेक सिंधु। विवेक सिंधु कहते हैं कि इस निर्गुण भक्ति धारा की परंपरा की शुरुआत इस विवेक सिंधु ग्रंथ से होती है, लेकिन विवेक सिंधु मूलतः मराठी भाषा का ग्रंथ है, इस वजह से स्वीकार्य नहीं है, न अभी तक पूर्णतः स्वीकार किया गया है। लेकिन एक फैक्ट है जो आपको ध्यान में रखना है कि मुकुंदराज भी नामदेव और कबीर की परंपरा के ही थे और इन्होंने कबीर और नामदेव से पहले निर्गुण के बारे में लिखा है, लेकिन वो मूलतः मराठी कवि है, मूलतः मराठी रचनाकार है और उनका ग्रंथ भी विवेक सिंधु नाम से मराठी भाषा में ही आ, सामने आता है। इस वजह से वो हिंदी के कवियों की श्रेणी से बाहर हो जाते हैं, क्योंकि जब आप साहित्य इतिहास पढ़ रहे हो तो आपको एक पैनी दृष्टि रखनी पड़ेगी, आपको एक जो है रेखा का निर्धारण करना पड़ेगा भाषाई आधार पर, भाषा के तत्वों के आधार पे। वहां पे आप पक्षपात नहीं कर सकते। क्लियर? ये सारे जो कवि जो निर्गुण भक्ति धारा से संबंध रखते हैं वो निम्न वर्ग से हो आते हैं। समाज का जो पिछड़ा तबका है, समाज का जो गरीब और जातियों से जो हीन माना जाता है, ज्यादातर लोग इसी वर्ग से संबंध रखते हैं। और आज आप देखेंगे इनके नाम से, पर्टिकुलर इनके नाम से भिन्न भिन्न पंथ बन जाते हैं, संप्रदाय स्थापित हो जाते हैं। उदाहरण के लिए कबीर पंथी नाम आपने सुना होगा ना, नामदेव पंथी भी है, क्योंकि महाराष्ट्र में उस समय में निर्गुण भक्ति धारा में दो संप्रदाय चल रहे थे उस समय में, ग्यारह सौ साठ से नब्बे के आसपास। एक था महानुभाव और दूसरा था बारकरी संप्रदाय। ये दोनों संप्रदाय जो है किससे संबंध रखते हैं? निर्गुण भक्ति धारा से संबंध रखते हैं। इसके आगे चल करके और बहुत सारे खंड हो गए, क्योंकि इसमें जो भी व्यक्ति श्रेष्ठ दिखाई दिया उसके नाम से लोगों ने जो है एक अलग पंथ बना लिया, एक अलग संप्रदाय की स्थापना कर ली। तो ये मराठी साहित्य में तो ये बहुत ज्यादा विस्तृत और एक व्यापक विषय बन जाता है निर्गुण भक्तिधारा। हिंदी में निर्गुण भक्तिधारा ज्ञान तक सिमट जाता है, कबीर के आसपास ही रहता है। आप देख रहे हैं नीचे सबसे नीचे ये यहाँ पर, यहाँ देखिए हर एक व्यक्ति के नाम से अलग-अलग संप्रदाय स्थापित हो जाते हैं। जैसे कबीर के नाम से कबीर के लोगों ने, कबीर के शिष्यों ने और उनको मानने वाले लोगों ने कबीर पंथ की स्थापना की। रैदास के नाम से रैदासी संप्रदाय बना। नानक के नाम से सिख पंथ बना जो आगे चल करके एक धर्म का रूप ले लेता है। लालदास के नाम से लाल पंथ बना। दादू दयाल के नाम से दादू पंथ बना, वो भी आगे चल करके विभक्त हो जाता है। हरिदास जी के नाम से निरंजनी संप्रदाय बना और मलूक दास के नाम से मलूक पंथ बना। आगे चल करके और विभक्त हो जाते हैं ये लोग और ज्यादा शाखाएं बन जाती हैं इन लोगों की। लेकिन ये सारे के सारे लोग लगभग लगभग पिछड़ी जातियों से आते हैं, पिछड़े तबकों से आते हैं। इनकी अपनी व्यथा होती है, इनके अपने दुख होते हैं जिनको वो प्रकट करना चाहते हैं। और एक क्षेत्र विशेष से नहीं है, अलग-अलग क्षेत्र से है। कोई मध्य प्रदेश का है, कोई उत्तर प्रदेश का है, कोई राजस्थान का है, तो कोई पंजाब का है। क्लियर? इस प्रकार अलग-अलग जगह से जो है एक आंदोलन शुरू होता है। इसी वजह से इसको जन आंदोलन या जो है एक मास मूवमेंट के नाम से पुकारा जाता है भक्तिकाल को। इन लोगों का प्रमुख उद्देश्य क्या था? सबसे बड़ा उद्देश्य मानव मात्र का कल्याण, निर्गुण पंथ का, सॉरी निर्गुण भक्ति धारा का, या फिर निर्गुण भक्ति धारा में जितने भी पंथ बने हैं बाद में, उनका पहला और प्राथमिक उद्देश्य क्या था? मानव मात्र का कल्याण। और कौन से मानव मात्र का? जो उत्पीड़ित है, जो पीड़ा भोग रहा है उसका भी, और जो अच्छा खासा जीवन यापन कर रहा है उसका भी। सबको वो सम की स्थिति में लाना चाहते हैं। एक तरीके से देखा जाए तो ये मार्क्सवाद का पुराना और भारतीय संस्करण है। मार्क्सवाद भी क्या चाहता है? सब लोग समान हो, इक्वल हो, ए टू जेड बराबर जो है महत्व रखें।
निर्गुण भक्ति धारा का जो साहित्य है वो भी यही चाहता है, वो भी यही स्थापित करना चाहता है कि ए से लगाकर जेड तक जितने भी जीव है इस दुनिया में, वो सारे के सारे जो है समभाव को प्राप्त करें, उनके बीच में किसी प्रकार का कोई अंतर न रहे, न जाति के नाम से, न वर्ग के नाम से, न रंग के आधार पे, न लिंग के आधार पे, किसी प्रकार से कोई भेद न रहे, सब समान हो। क्योंकि इनके साथ समाज में उत्पीड़न हुआ, ये लोग उत्पीड़न का शिकार बने थे। इस वजह से इनकी पहली मंशा यही हुआ करती थी, अपने आसपास को सुधारें और कैसे सुधारें, सबको बराबर की स्थिति में लाकर, किसी के साथ बुरा ना हो, किसी के साथ दगा ना हो, धोखा ना हो, सब लोग एक दूसरे को महत्व दे, एक दूसरे से प्रेम करें। और ये लोग अपने साहित्य के माध्यम से और अपने सत्संग के माध्यम से, अपने ज्ञान के माध्यम से इसी बात को प्रकाशित करते हैं, इसी बात को फैलाते हैं। ये लोग कोई पढ़े लिखे लोग नहीं थे कि कोई बहुत बड़ा ज्ञानी व्यक्ति हुआ है। बाद में जो ज्ञानी हुए, क्योंकि जैसे जैसे इनके भीतर तीर्थाटन करने से, घूमने फिरने से, क्योंकि ये एक जगह से दूसरी जगह की यात्रा करने में विश्वास रखते थे और यात्राओं के द्वारा ये लोग ज्ञान प्राप्त किया करते थे, खुद अनुभवों के द्वारा ये ज्ञान को संचित करते थे। ठोकरें खा खा कर ये पता लगाते थे कि कहाँ जमीन ऊबड़ खाबड़ है और कहाँ जमीन समतल है। कहने का मतलब ये हो गया कि इनका भोगा हुआ यथार्थ ही इनका ज्ञान था। कोई स्कूली शिक्षा या फिर कोई एकेडमिक जो है एजुकेशन इनका या इनके व्यक्तित्व का कभी पार्ट नहीं बना। इन्होंने खुद भोगा, उसको समझा, उसको महसूस किया और उसके बाद जनता के सामने उन्हीं परिस्थितियों के संदर्भ में चर्चा की, सत्संग की। वही इनका बाद में साहित्य बन गया। क्लियर? तो उत्पीड़ित मानव को ज्ञान तथा मानव हित समझाना इस निर्गुण भक्ति धारा के लोगों का पहला और प्राथमिक उद्देश्य था। और इस उद्देश्य को पूर्ति करने के लिए साध्य बनाया। किसको बनाया? साधना को। साध्य का मतलब संसाधन। जैसे आप लिखते हैं, लिख करके आप अच्छे अंक प्राप्त करें, वो आपका साध्य है। लेकिन लिखते हैं किससे हैं? पेन से, है ना, पेपर की सहायता से लिखते हैं, पेन पेन की सहायता से लिखते हैं। पेन और पेपर आपके क्या है? साधन है, इंस्ट्रूमेंट्स है। उसकी वजह से, उन इंस्ट्रूमेंट्स की वजह से आप क्या करते हैं? कुछ अचीव करते हैं। तो ये अचीव करने की या फिर अपने उद्देश्य को प्राप्त करने की इनके पास जो साधन थे, वो साधन क्या थे? सबसे प्रमुख और सबसे महत्वपूर्ण साधन थे योग साधना के जितने भी प्रकार है, जैसे कुंडलिनी को जगाना। और ये पहले से प्रचलित थे, कोई इन्होंने नए इजाद नहीं किए, कोई नए आविष्कार नहीं थे इनके, ये पहले से समाज और सोसाइटी में चल रहे थे।
सिद्धों नाथों से आए थे, सिद्धों नाथों से पहले बौद्ध लोगों ने और जैन लोगों ने इसको अपनाया था। उससे पहले ये वैदिक परंपरा का हिस्सा थे, वैदिक परंपरा से में भी कहीं न कहीं से आए हैं, समझ रहे हैं। तो एक परंपरा जो चल रही थी वो मॉडिफाई होती गई समय के साथ साथ, जरूरतों के हिसाब से वो परिवर्तित होती गई और उस परिवर्तन में इंसान ऐड होता गया, इंसान जुड़ता गया। क्या क्या साधन थे इनके? कुंडलिनी जागरण को इन लोगों ने महत्व दिया, जैसे कबीरदास, सुंदरदास, हरिदास जी ने, जिन्होंने निरंजनी संप्रदाय की स्थापना की। इन्होंने इस साधन के द्वारा उस साध्य तक पहुंचने की कोशिश की कि जब व्यक्ति का मस्तिष्क विराट होगा, जब व्यक्ति के सोचने का तरीका विराट होगा, तो अपने आप उसको दूसरे व्यक्ति की पीड़ा अपनी पीड़ा दिखाई देगी। इसको वो बहुत साधारण साधारण उक्तियों और उदाहरणों के द्वारा जनता के सामने रखते थे। उदाहरण के लिए आपको एक छोटा सी छोटी सी कहानी बताऊं। एक उक्ति इस समय विशेष में प्रचलित थी कि एक शेर को कांटा चुभ गया और वो एक आदमी के सामने जाकर गिड़गिड़ाने लगा। आदमी ने डरते डरते उस शेर के पैर से कांटा तो निकाल कांटा निकाल दिया, लेकिन जब वो कांटा निकाल रहा था उसके मन में ये डर था कि ये कांटा निकालने के बाद मुझे खा तो नहीं जाएगा, क्योंकि इसका धर्म क्या है? शिकार करना, भक्षण करना जीवों का किसी प्रकार से। लेकिन शेर का हृदय परिवर्तन होता है। क्यों? क्योंकि उसके सोचने का तरीका विराट हो जाता है कि इस व्यक्ति ने मेरी मदद की है तो कम से कम मुझे इसका भक्षण नहीं करना चाहिए, और वो उसे जिंदा छोड़ देता है। ऐसे में व्यक्ति के भीतर एक थिंकिंग डेवलप हुई, एक सोच निर्मित हुई कि हमें मुसीबत के समय चाहे वो हमारा शत्रु भी क्यों ना हो, उसका साथ देना चाहिए, उसको उसको मदद देनी चाहिए। और जब एक इस प्रकार की सोच एक व्यक्ति से दूसरे में, दूसरे से तीसरे में, तीसरे से पांचवें में और धीरे धीरे के धीरे धीरे करके समाज में फैल जाती है, तो आप समझ रहे हैं समाज अच्छा बन जाता है। यही इन लोगों का मूलभूत उद्देश्य था, प्रमुख उद्देश्य था, जो वो अपने साहित्य के माध्यम से प्रचारित करना चाहते, प्रकाशित करना चाहते थे। दूसरी तरफ ये योग साधना में विश्वास करने वाले लोग थे, कबीर, सुंदरदास, हरिदास इत्यादि। और दूसरी तरफ सहज साधना में भी विश्वास करने वाले लोग थे सिद्धों की तरह। योग साधना नाथों के यहां से आता है, सहज साधना सिद्धों के यहां से आता है। मैंने जब मैं सिद्ध और नाथ पढ़ा रहा था तब आपको बताया था कि आगे चल करके इन्हीं लोगों के सूत्र हमको मध्यकाल में दिखाई देंगे, मध्यकाल के जो है भक्ति काल में आपको दिखेंगे वापस से।
तो यहाँ आप देख रहे हैं, नाथ साहित्य का प्रभाव निर्गुण भक्ति धारा पर पड़ता है और योग साधना संबंधी जितनी भी चीजें आती है वो कबीर के द्वारा, सुंदरदास के द्वारा और हरिदास जी के द्वारा अपने साहित्य में इस्तेमाल की जाती है एज ए इंस्ट्रूमेंट कि आप अपने मस्तिष्क का, आप अपनी आत्मा का, आप अपने परमात्मा तक पहुंचने के लिए किन किन साधनों का इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने मस्तिष्क को उच्च स्तर पर कैसे ले जा सकते हैं, कैसे अपनी आत्मा को जागृत कर सकते हैं, पवित्र बना सकते हैं, शुद्ध बना सकते हैं, अपने आसपास ऊर्जा के क्षेत्र का विस्तार कैसे कर सकते हैं, इन साधनों के माध्यम से। दूसरी तरफ सिद्धों की जो सहज साधना पद्धति थी उस परंपरा को आगे बढ़ाते हैं। यहां पर योग का अभाव है और बहुत साधारण जीवन यापन, क्योंकि योग साधना में तो आपको पता है जुटना पड़ता है, आपको लगना पड़ता है। जैसे नौकरी लगने के लिए आपको किताबें खंगालनी पड़ेगी, है ना, आपको जो है स्पेशल कोई एक सब्जेक्ट का सिलेबस आपको पढ़ना ही पड़ेगा तब जाकर के लगेगी। ऐसे नहीं कि आपने किसी संत के पास गए और उस संत से ज्ञान प्राप्त कर लिया और उससे आपको नौकरी लग जाएगी, नहीं। यहाँ पर आपको पर्टिकुलर जो डिस्क्राइब्ड सिलेबस है वही पढ़ना पड़ेगा, तब जाकर के पर्टिकुलर कोई एक जॉब लगेगी। दूसरी तरफ आप ज्ञान ही प्राप्त कर रहे हैं, लेकिन आप व्यवहारिक ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं, किसी अच्छे आदमी के पास बैठ करके, किसी संत व्यक्ति के पास बैठ करके उससे जीवन के जीवन से संबंधित ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं। दोनों स्थितियों में आप ज्ञान ही प्राप्त कर रहे हैं, लेकिन एक एक विशेष टारगेट को लेकर था और दूसरा अपने संपूर्ण जीवन के लिए था। तो जो योग साधना को महत्व देते थे वो विशेष टारगेट, उनका एक टारगेट लर्निंग था और उसके आउटकम उनको पता थे कि इसके परिणाम हमें क्या मिलेंगे, मोक्ष की प्राप्ति होगी। अगर हम अपने आप को इतना आठ घंटे पढ़ने पर मजबूर कर देंगे, बारह घंटे पढ़ने पर मजबूर कर देंगे तो फलानी परीक्षा हमारी पास होगी ही होगी, और उसका तरीका, उसका पैटर्न, उसका सिलेबस ये है। ये इस तरीके से लगने वाले लोग जो थे वो योग साधना में विश्वास ज्यादा किया करते थे। दूसरी तरफ सहज जीवन जीते हुए बहुत साधारण, बोले नौकरी नहीं लगी तो it's okay, no problem, कोई प्राइमरी स्कूल में, कोई सेकेंडरी स्कूल में प्राइवेट भी टीचिंग करवा लेंगे, लेकिन अपने को ज्ञान प्राप्त करना है, नॉलेज होना चाहिए। तो आप किसी ऐसे व्यक्ति के पास जाएंगे जो आपको सब्जेक्ट का ही ज्ञान देगा, लेकिन कॉम्पिटिटिव लेवल वाला नहीं, कॉम्पिटिटिव सिलेबस के आसपास वाला नहीं, कभी उससे बाहर भी जाएगा, कभी वो सिलेबस के पार्ट भी आपको कवर करवाएगा। तो जो दूसरे प्रकार के लोग थे इस निर्गुण भक्ति धारा में, जिन्होंने सहज साधना को महत्व दिया, जिन्होंने सरलता से जीवन यापन करते हुए ज्ञान प्राप्त करने पर महत्व दिया, ये लोग थे नानक।
रैदास, दादू दयाल और रज्जब। आपको पता होगा कि रज्जब में जो है भक्ति की भावना या भक्ति की लहर जब वो दूल्हे बने हुए थे तब पैदा हुई। भक्ति का कांटा कब चुभा? जब वो दूल्हे बने हुए थे और शादी करने के लिए जा रहे थे घोड़ी पर बैठकर, और अचानक से उनको जो है वो भक्ति का कांटा लगता है, उनको जो है ये ज्ञान प्राप्त होता है, या फिर वो ऐसा एक जो कह सकते हैं कि एक डिसीजन ले लेते हैं अचानक से कि मुझे तो तरीके से नहीं बल्कि इस तरीके से जीवन यापन करना है, मुझे गृहस्थ बन के जीवन यापन नहीं करना है, बल्कि सहज साधना करते हुए अपने गुरु या फिर जिनको जिनकी बात को मैं महत्व देता हूँ उनकी तरह जीवन यापन करते हुए मोक्ष की प्राप्ति करनी है। मोक्ष की प्राप्ति गृहस्थ में भी हो सकती है, ऐसा नहीं कि उसमें नहीं हो सकती, हो सकती है, लेकिन उनको वो मार्ग ज्यादा अच्छा लगा तो उन्होंने भक्ति को अपना लिया और दादू दयाल के पास चले गए भागते भागते, उनके शिष्य बन गए। तब तभी से रज्जब तू क्या गज्जब, वो एक उक्ति जो है वो चल पड़ी। तो ये लोग सहज जीवन में विश्वास करते थे, कोई बहुत बड़ी योग साधना या कोई बहुत बड़े इनके अपने कोई अलग से टारगेट नहीं थे। इनका एक उद्देश्य था, एक टारगेट था कि जो भी व्यक्ति हमारे पास आता है, जो भी व्यक्ति हमसे मिलता है, उससे सहजता से बात करनी है, बड़े आराम से बात करनी है और ये समझाना है कि जीवन क्या है, जीवन में जीवन का उद्देश्य क्या होता है, कैसे जीवन यापन करें। इस तरीके की छोटी-छोटी सत्संग की बातों के द्वारा ये लोग अपनी भक्ति का प्रचार करते थे और इनमें दादू, रैदास और नानक प्रसिद्ध है। ये प्रथम परंपरा के या प्रथम पंक्ति के कवि है जो इस धारा के, इस धारा से जुड़े हुए थे। क्लियर? यहां तक किसी को कोई दिक्कत है, कोई डाउट है तो पूछिए। बढ़े आगे। इनका प्रमुख उद्देश्य जरूर ध्यान में रखिएगा। ये दो प्रकार की साधना पद्धतियां हैं जिनका वो इस्तेमाल करते हैं, दोनों को अलग-अलग थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा। बाई चांस ऐसा हो सकता है कि अभी आप, होता क्या है नॉर्मली जब आप क्लास चल रही होती है ना तब आपको चीजें समझ में आ जाती है, लेकिन आप पांच दिन दस दिन रिवीजन नहीं करते। मैक्सिमम मैं कहता हूँ हर एक स्टूडेंट को, चाहे उसने पढ़ भी रखा है चाहे उसने नहीं भी पढ़ रखा है, तीसरे दिन उस चीज का रिवीजन कर लेना चाहिए। भले ही उसको समझ में उस वक्त नहीं आ रही या आ रही है, इट्स ओके, नो प्रॉब्लम। तीसरे दिन वही चीज अगर आंखों के आगे से निकलेगी, आपके दिमाग में से निकलेगी, तो तीसरी बार जब आप उसी चीज का रिवीजन करेंगे तब तक वो आपको पूरी तरीके से समझ में आ चुकी होगी। एक स्टूडेंट जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करता है वो फेल इसी वजह से होता है कि वो रिवीजन ठीक ढंग से नहीं कर पाता है।
नॉलेज है हंड्रेड परसेंट, मैं ये नहीं मानता हूँ किसी के पास ऐसा नहीं है कि उसने Hindi को पहली बार ही पढ़ा है या उस, उसने ये नाम नहीं सुने या उसने ये जो है शब्दों के अर्थ पहली बार सुने हैं, ऐसा बहुत कम होता है। लेकिन वो प्रॉपर रिवीजन नहीं कर पाता है, इस वजह से परीक्षा में पिछड़ जाता है। उसको आ रहा सब कुछ है, लेकिन वो उसके अवचेतन में धकेला हुआ है, समन भी नहीं किया, दमन भी नहीं किया, उसने रख दिया है अवचेतन में बस। तो ये चीज ध्यान में रखें। तीसरे दिन रिवीजन जरूर करें। एक बार वीडियो देख लीजिए, वो रिवीजन हो गया। तीन बार नहीं समझ में आएगा, चौथी बार आएगा, गारंटी के साथ वो आपको समझ में आएगा, चाहे कितना।